आप देरी पेट सेख सॉप एक स्थीक सरी असलाम अलेकुम तो इस पेशिंट के अंदर हम एक्स्ट्र ओकुलर मूवम्मेन्ट परफॉर्म करते हैं और देखते हैं इसमें क्या पालसी नदर आ रही है तो इसके लिए आप एज़ शाइन करते हैं और उस side का medial rectus ठीक है, normal काम कर रहे हैं, ठीक है, इस side पर देखो बैटे शाबाश, इस side का medial rectus और जो right side है, उसका lateral rectus इस तरह आप चेक करते हैं, लेकिन इसकी lateral gaze affected है, नहीं हो रही, so right eye का lateral rectus properly काम नहीं कर रहा है, ठीक है, उपर देखो शाबाश, उपर देखो, नीचे देखो, ठीक है, उपर देखो, मीचे देखो, so superior or inferior oblique दोने side के normal है, so pathology कहां पर है, pathology हमारी lateral rectus की है, right side के उपर, so lateral rectus supply जो हमारी है, 6th cranial nerve है, so most likely यहां पर लियन जो है, वो 6th cranial nerve का है, और हमारा right side lateral rectus muscle है, वो paralyzed है, वो काम नहीं कर रहा है, दोबारा देख लिए हम इसको इतर देखना है, शाबाश, ओपर देखो, इतर देखो, ओपर देखो, नीचे देखो, so lateral right side paralysis है, right side के lateral rectus की, और 6th nerve palsy है, ठीक है, 6th nerve paralysis अगर unilateral आपकी आ रही है, तो इसके तर देखना है, तो इसके अंदर आपने देखना है, कि पिशिन के अंदर कोई सुड़ी तर्म में, ठीक है, other causes definitely और भी हो सकती है, जैसा कि कोई demyelination हो सकती है, pediatric or even less likely है, pediatric onset, multiple cyclosis, वो भी एक cause हो सकती है, फिर stroke भी एक possibility हो सकती है, कि minor strokes है, वो भी करा सकती है, definitely इसके इसको हम further work up कराना होगा, हम इसकी fundoscopy देखनी होगी, और MR की तरफ प्रोसीड करेंगे, thank you.